Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि यूनिवर्स की तरफ से आपकी लव लाइफ को लेकर आपके लिए क्या मैसेज है। सो, आज की quick energy update में यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए मैसेज होगा। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो, हम देखेंगे कि आपकी लव लाइफ को लेकर आपके लिए क्या मैसेज आ रहा है यूनिवर्स की तरफ से। Let's start. आपके लिए क्या मैसेज आ रहा है? सबसे पहले हमारे पास है ten of pentacles. Wow. So universe का आपके लिए ये कहना है कि बहुत जल्द आपकी शादी होने वाली है। मे बी ये एक इशू था आपकी ज़िंदगी में, आपको लग रहा था कि, या आपको अभी भी लग रहा है कि मेरी शादी कभी नहीं होनी है, या मुझे मेरा पार्टनर, मेरा मैच नहीं मिलना है, पता नहीं मेरी शादी कब होनी है। सो यूनिवर्स का एक तो मेन मैसेज आपके लिए ये आ रहा है कि आपकी शादी होगी, बहुत जल्दी होगी और जहाँ भी होगी बहुत अच्छी होगी। Let's see, we have nine of pentacles, five of wands. So आजकल आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, मे बी जिनके साथ आपका रिलेशनशिप है उनसे आपकी लड़ाई हो रही है, या वैसे ही परेशान रहते हैं आप, आपकी किसी से बन नहीं पा रही है, फैमिली में भी लड़ाई हो रही है या वर्क प्लेस पर भी आपकी बन नहीं पा रही है। सो यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए ये मैसेज है कि आप अपनी वेलबींग पर <clears throat> focus करें। आप में से कुछ लोग अपनी हेल्थ का ख्याल नहीं रख रहे हैं, अपनी हेल्थ का ख्याल रखें, अच्छा खाएं, अच्छा पिएं, अपनी डाइट का ख्याल रखें, जिम जाएं, कुछ भी इस तरह से करें अपने लिए। और आ, कुछ लोगों को ये भी कहा जा रहा है कि आप अपनी मेंटल हेल्थ का ख्याल भी रखें, because ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। अगर आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं किसी इशू के बारे में, सोचना छोड़ दें। आपकी शादी होगी, ऐसा नहीं है कि नहीं होगी, सबकी होती है और बहुत अच्छी जगह पर होगी, बहुत हैप्पी लाइफ है आपकी शादी के बाद। बट यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए ये मैसेज है कि अपनी इंडिपेंडेंट लाइफ को कभी ना खोइएगा। आपकी शादी हो भी जाए तो आप अपनी इंडिपेंडेंस पर काम ज़रूर करिएगा। आप मेल हों या फीमेल हों, अपना काम ज़रूर कीजिएगा साथ साथ। Let's see, excuse me, king of pentacles and bottom of the deck पर है the empress. Okay, कुछ लोगों के लिए क्लियरली मुझे ये नज़र आ रहा है कि आपकी लव मैरिज होने वाली है। सो, आपकी लव लाइफ को लेकर यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए मैसेज आ रहा है, आपकी लव मैरिज होगी, जिनके साथ मैं कनेक्ट कर रही हूँ आपको पता चल रहा होगा। सो, uh, बहुत स्पेसिफिक मैसेजेस आ रहे हैं, सबके लिए नहीं हैं। सो I feel कि जिनके साथ आप ऑलरेडी हैं उन्हीं से आपकी शादी होगी। ये कनेक्शन आपकी ज़िंदगी का बड़ा सिग्निफिकेंट कनेक्शन है। ये इंसान आपके साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं। जिनके साथ इस वक्त आपका रिलेशनशिप है, और ये इंसान ये चाहते हैं, ये इंसान बहुत प्रैक्टिकल है और चाहते हैं कि आपकी अपनी भी एक लाइफ होनी चाहिए और उनकी अपनी इंडिविजुअल एक लाइफ होनी चाहिए। इसलिए भी यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए ये मैसेज आ रहा है कि आप चाहे आपकी शादी हो ना हो, लेकिन आपने अपने गोल्स पर काम ज़रूर करते रहना है हमेशा। आपने, अगर आप फ़ीमेल हैं तो आपने घर में नहीं बैठना है, आप घर बैठकर भी बल्कि आप काम कर सकते हैं। मकसद ये है कि मैसेज ये आ रहा है आपके लिए कि आपने इंडिपेंडेंट रहना है, कुछ ना कुछ आपने करना ज़रूर है, अपने ड्रीम, कोई ना कोई अपना गोल है जिसको आपने फॉलो करना है, उसको छोड़ना नहीं है आपने, और अपने आप को बिज़ी रखना है बेसिकली। और आपके पर्सन का भी यही मानना है कि हर इंसान को इंडिपेंडेंट होना चाहिए, अपनी एक इंडिविजुअल लाइफ होनी चाहिए, सिर्फ एक ही इंसान पे फोकस नहीं होना चाहिए, सिर्फ हस्बैंड पर या अपनी वाइफ पर ही फोकस नहीं होना चाहिए, और चीज़ें भी ज़िंदगी में करते रहना चाहिए। इसी तरह आप एक हेल्दी और बैलेंस्ड लाइफ गुजारते हैं। सो मे बी आजकल आपकी फ़ाइट चल रही है आपके पर्सन के साथ, कोई बहस हुई है या लड़ाई चल रही है किसी इशू के ऊपर, सो वो रिजॉल्व हो जाएगा आपका मसला जो भी है। और मेन मैसेज यूनिवर्स की तरफ से आपका ये है कि बहुत जल्द आपको शादी का प्रपोज़ल आने वाला है आपके ही पर्सन की तरफ से, जो जिनके साथ आप इन्वॉल्व हैं। एक साल के अंदर अंदर कुछ लोगों की शादी नज़र आ रही है। ये बहुत मेन मैसेज एक जो कलेक्टिव के लिए आ रहा है आज, जिनकी एनर्जी में हम ट्यून इन हैं, जो बहुत परेशान है अपनी शादी को लेकर और कह रहे हैं कि टाइम बीत रहा है, इतना टाइम हो गया है, शादी का अभी तक हो नहीं रही है। आपके लिए मेन मैसेज यही आ रहा है यूनिवर्स की तरफ से कि आपकी शादी बहुत जल्द हो रही है, एक साल में आपकी शादी नज़र आ रही है और लव मैरिज होती हुई नज़र आ रही है। बहुत जल्द आपके पर्सन आपको प्रपोज़ करने वाले हैं जिनके साथ आप इस वक्त रिलेशनशिप में हैं, और फोकस आपने करना है अपनी लाइफ पर साथ साथ। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.